आज जो मैं recipe लेकर के आई हूँ, यकीन मानिए फ्रेंड्स, इसे खा करके आप बाज़ार के समोसे और पकौड़े खाना एकदम से भूल जाएंगे, क्योंकि बहुत ही यूनिक और हेल्दी मैं nasta लेकर के आई हूँ, जो कि बहुत ही tasty भी है और हेल्दी भी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की मज़ेदार recipe देख लेते हैं। तो हे एवरीवन, मैं हूँ संजना और आपका स्वागत है जी किचन में। ये फ्रेंड्स, आज की मज़ेदार recipe शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे मिक्सी बॉल लिया है। यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ मेथी लिया है, जिसको हमने बारीक काट लिया है पहले से ही धो करके। अब यहाँ पे हमने दो आलू को ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पे हमने मटर लिया है, जिसको हमने अच्छी तरीके से कूट लिया है। अब यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, देख सकते हो आप यहाँ पे। अब यहाँ पे हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, हरी मिर्च लिया है जिसको हमने बारीक काटा है। यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है। अब क्या करेंगे कि थोड़े से मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने चाट मसाला ऐड किया है, यहाँ पे हमने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अब यहाँ पे हमने लिया है नींबू का जूस, जो कि हमने पहले से ही इसको निकाल के रख लिया था। अब यहाँ पे हमने लिया है दो बड़े चम्मच बेसन। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सारे सामग्री को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे नींबू के जूस की जगह पे आप दही भी ले सकते हो। अब क्या करेंगे, सारे पेस्ट को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से। यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। आप जितना नमक खाना चाहते हैं उसके हिसाब से नमक ऐड कर लीजिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से, चाहे हाथ की मदद से भी आप इसे अच्छी तरीके से मिला सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने बढ़िया से इसको मिक्स कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मिक्स करना है। तो बढ़िया से जब मिक्स हो जाए तब यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो बड़े चम्मच हम यहाँ पे सूजी ऐड कर लेंगे। जितना आपको nasta बनाना हो उसके हिसाब से आप यहाँ पे सूजी ऐड कर लीजिएगा। अगर सूजी ना हो तो यहाँ पे आप चावल के आटे का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसको मिक्सी जार में एक बार चला करके अच्छी तरीके से आप यहाँ पे nasta बना सकते हैं। यहाँ पे हमने लिया है हल्दी, जिसको हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है सारी सब्जियों के साथ। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं, देख सकते हो हमारा nasta जो है अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है और सूजी भी बढ़िया से फूल चुकी है, देख सकते हो फ्रेंड। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, तड़का लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने तेल पहले से ही गर्म कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे काला वाला सरसों, थोड़ा सा डालेंगे जीरा। आप यहाँ पे सौंफ भी ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा हम यहाँ पे डाल देंगे हींग। अब यहाँ पे आप चाहें तो कड़ी पत्ता भी ऐड कर सकते हो, धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हो। इसके तड़के को पेस्ट में इस तरीके से गिरा लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे तड़के को पेस्ट में गिरा लिया है। चम्मच की मदद से इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने इसको बढ़िया से मिक्स कर लिया है। हमने यहाँ पे तड़का सरसों तेल में लगाया है। आप चाहें तो घी में भी लगा सकते हो, रिफाइंड ऑयल में भी लगा सकते हो, जो भी आपके पास हो उसमें आप यहाँ पे तड़का लगा सकते हो। बिना तड़के का भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने अच्छी तरीके से पेस्ट को बढ़िया से कवर कर लिया, मतलब कि मिक्स कर लिया, देख सकते हो आप लोग। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि एक चम्मच हम ऐड करेंगे इसमें इनो। देख सकते हो हमने इनो की जगह पे आप चाहें तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें पानी और अच्छी तरीके से पेस्ट को मिला लेंगे, लेकिन ज़्यादातर इनो ही अच्छा रहता है। अब इसको क्या करेंगे, बढ़िया से मिक्स कर लेंगे सारी सामग्री को, देख सकते हो। अब इसको दो मिनट इसी तरीके से छोड़ देंगे ताकि बढ़िया से सेट हो जाए और इनो अच्छी तरीके से फैल जाए। आप यहाँ पे देख सकते हो बढ़िया से हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है, ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। इसी तरीके का हमें पेस्ट को तैयार करना है। अब यहाँ पे लेंगे एक फ्राई पैन, यहाँ पे हमने पैन को पहले ही चढ़ा लिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अच्छी तरीके से इसको तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा लिया है रिफाइंड ऑयल, देख सकते हो आप लोग। आप अपने पसंद का तेल भी ले सकते हो, बटर भी ले सकते हो। अब सारे पेस्ट को क्या करेंगे, तवे पे इस तरीके से अच्छी तरीके से फैला लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको बढ़िया से फैला लिया चम्मच की मदद से। चारों तरफ से इसको बढ़िया से कवर कर देंगे। आप इसको कढ़ाई में भी बना सकते हो और तवे पे भी इसको बना सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने इसको बढ़िया से चारों तरफ से इसको फैला दिया है। अब इसको क्या करेंगे, कुक होने देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। अब इसको धीमी आंच पे कुक होने देते हैं ताकि जितनी भी सब्जियां अच्छी तरीके से यहाँ पे पक जाए। आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, पहले से ज़्यादा हमारी जो अच्छे तरीके से कुक होने लगी हैं। आप लोग देख सकते हो हल्का हल्का इसको पलटे की मदद से इसको इस तरीके से घुमाते रहिएगा ताकि चारों तरफ से बढ़िया से पक जाए। आप इसको चाहें तो थोड़ा सा ढक के भी पका सकते हो। अब इसको पलटे की मदद से दूसरे वाले साइड से इसको पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इसे बढ़िया से सेक लेंगे। देख सकते हो फ्रेंड्स, अब इसके ऊपर क्या करेंगे, हल्का हल्का तेल गिरा लेंगे ताकि ये बढ़िया से दोनों तरफ से अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। आप चाहें तो साइड से भी इसको गिरा करके अच्छी तरीके से फ्राई कर सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। मेरा मतलब है कि बढ़िया से इसको कुक होने देते हैं, कम से कम दस से बीस मिनट इसको लग जाते हैं कुक होने में। ज़्यादा जल्दबाजी ना करिएगा और धीमी आंच पे इसे बढ़िया से पकने दीजिएगा, क्योंकि इसमें हमने सब्जियां ऐड पकाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऊपर से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए आप इसको धीमी आंच पे अच्छी तरीके से कुक होने दीजिएगा। देख सकते हैं अलट पलट के हम दोनों तरफ से इसको बढ़िया से पका लिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम सर्विंग प्लेट, यहाँ पे हमने निकाल लिया, देख सकते हो। तो हमने यहाँ पे एक चाकू की मदद से इसमें कट लगाएंगे। अपने अनुसार यहाँ पे कटिंग कर सकते हो, जैसे आप इसको रखना चाहते हो। चाहे तो छोटे-छोटे पीसेस भी कर सकते हो और ऐसे भी रख सकते हो। तो हमने इसको बीच से कटिंग कर लिया है। इसको फोल्ड भी कर सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हो। यहाँ पे हमने इसको हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे। थोड़ा सा हमने इसके ऊपर धनिया पत्ता ऐड कर लिया और थोड़ा सा हमने बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया, देख सकते हो फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इसको हम अच्छी तरीके से डेकोरेट कर लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे बटर लगा लेंगे और यहाँ पे ग्रीन चटनी और टमाटो केचप के साथ इसको आप सर्व कर सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, कितना यूनिक और कितना tasty हम लोग का आज का नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। चाय के साथ खाने के लिए चाहे तो सुबह में भी इसको बना सकते हो। आप इसको बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हो। बहुत ही आसान और यूनिक recipe है। इस तरीके से क्या होगा कि बच्चे सब्जी भी खा लेंगे और ये नाश्ता भी बहुत ही tasty है, अपने आप में बहुत ही यूनिक है। तो अगर आज की recipe आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस recipe को बनाने के बाद आपको आलू के पराठे खाना भूल जाएंगे, क्योंकि बहुत ही यूनिक और बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता है। क्योंकि मैंने इसे खुद ट्राई किया है, तो प्लीज़ एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करिए और अपना अनुभव में शेयर करिए। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं कल एक नई recipe के साथ। Thank you so much friends मेरे वीडियो देखने के लिए। Bye bye.